कि नरेंद्र MODI के हाथ खून में सने हुए हैं। किसानों की हत्यारी ये है सरकार, MODI सरकार किसानों की हत्यारी सरकार है और ये कलंक अब मिट नहीं सकता है। 2019 में जवानों के खून पर राजनीति हुई, आज 2024 में किसानों के खून पर ये सरकार राजनीति कर रही है। इस सरकार की छाती पर इस देश का किसान ट्रैक्टर लेके चढ़ने वाला है। बिल्कुल ट्रैक्टर लेके छाती पे चढ़ेंगे और दिल्ली की बैरिकेटिंग और MODI के घमंड और इनके कंक्रीट के दीवार को तोड़ने का काम इस देश के किसान का ट्रैक्टर करेगा। आज तो ये दलाल पत्रकार कहते हैं कि किसान कैसे जो है वो बड़ी बड़ी गाड़ी में और एसी में सो रहा है।
लगभग बारह हाँ।
अरे तुम्हारा बाप सोएगा क्या एसी में? जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। किसान जो है लगातार बेहद कोशिश कर रहे हैं दिल्ली कूच करने की, लेकिन उसके बाद भी किसान जो है बॉर्डर पार नहीं कर पा रहे हैं। लगातार उनके ऊपर प्रहार किया जा रहा है। जो पुलिस है उनको बॉर्डर पार करने ही नहीं दे रही, या तो आंसू के गोले बरसा देती है या फिर उनके ऊपर गोल, गोलीबाजी कर देती है। उसके बाद इस चीज़ पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अतुल त्रिपाठी जी। सर, क्या कहेंगे जिस तरीके से जो ट्रैक्टर मार्च होने वाला है, दोबारा किसान जो आने वाले हैं, उस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, सरकार की छाती पर इस देश का किसान ट्रैक्टर लेके चढ़ने वाला है।
हम्म।
आज बार बार लगातार हम आग्रह कर रहे हैं, फिर भी हमारी बात को नहीं सुना जा रहा है।
हम्म।
कल जो है छब्बीस तारीख को ट्रैक्टर मार्च की हमारी तैयारी है।
हम्म।
पूरे देश में किसान जो है वो ट्रैक्टर लेके निकलेगा और इस देश की सरकार को ये बताएगा कि किसानों की ताकत क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिए किस तरीके से लगातार किसान शहीद हो रहे हैं।
हम्म।
आज शहीदों की संख्या तीन हो गई, फिर भी ये तानाशाह सरकार हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है।
हम्म।
इससे बड़े दुर्भाग्य की बात कुछ नहीं हो सकता।
शहीद वो अपनी वजह से हो रहे हैं, शहीद वो अपनी वजह से हो रहे हैं।
कहाँ अपनी वजह से हो रहे हैं?
हम्म।
हम तो कह रहे हैं कि हमें msp गारंटी कानून दे दिया जाए, जो हमारा हक है, जो हमारा अधिकार है, जो सरकार ने ही वादा किया था।
हम्म। हम्म।
आज से तीन साल पहले इन्होंने कहा था कि हम आपको msp गारंटी कानून दे देंगे।
हम्म।
प्रधानमंत्री लगातार जो है संसद में कहते हैं कि msp थी, है और रहेगी।
हम्म।
तो हम तो सिर्फ कह रहे हैं ना कि हमको हमारा कानूनी अधिकार दे दीजिए, msp पे गारंटी कानून दे दीजिए।
हम्म। तो तीन साल बाद किसानों को याद आया है कि अब हमें सड़कों पर उतरना चाहिए जब लोकसभा चुनाव नजदीक है।
नहीं तो ये कब सुनते हैं ये सरकार हमारी? हमने अभी 2022 में जब आंदोलन किया, 20 में आंदोलन किया, उससे पहले 18 में आंदोलन किया, उससे पहले 2017 में आंदोलन किया। हम तो लगातार 10 साल से आंदोलन कर रहे हैं और अपनी बात को रख रहे हैं। आप एक तरफ स्वामीनाथन को जो है वो स्वामी एम एस स्वामीनाथन को आप भारत रत्न देते हो, दूसरी तरफ उनकी पॉलिसीज क्यों नहीं लागू करते हो भाई? जो सी टू फिफ्टी प्लस का फार्मूला है।
तो आप ही के लोगों को तो भारत रत्न दिया जा रहा है ना, आपको उसमें भी दिक्कत हो रही है।
नहीं, हम कह रहे हैं भारत रत्न हमें नहीं चाहिए, ना हमें सरकार से छः हज़ार रुपया चाहिए, हमें ख-, खैरिया खैरात नहीं चाहिए, हमें हमारा हक और अधिकार दे दो।
हम्म। हम्म।
हमारा जो दो रुपए का आलू बिक रहा है वो हम उसका दाम फिक्स कर दो। हमारा जो गेहूं और चावल जो औने पौने दाव में दाम में बिक रहा है उसका रेट फिक्स कर दो। अगर पाँच रुपया का पार्ले जी बिस्किट पाँच रुपया में ही खरीदा जाएगा, पाँच रुपया से कम में अगर खरीदा तो वो जो है अपराध माना जाता है। उसी तरीके से हमारा गेहूं, चावल, सब्जी अगर एक तय दाम दे दिया जाए, उससे कम में अगर खरीदा जाए तो वो उसको अपराध मानिए।
तो आप लोग फिर से एक बार हाँ एक बार फिर से MODI को लाइए और अपना हक ले जाइए। आप तो उनके विरोध में ही प्रदर्शन पर उतर आए हैं।
नहीं, हम हम MODI जी से हमारा क्या विरोध है भाई? MODI हमारा दुश्मन थोड़ी है। नहीं तो हमने तो दो बार MODI जी को लाकर देख लिया ना।
हाँ।
इनके कथनी और करनी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यही नरेंद्र MODI जी 2019 से पहले कहते थे कि अगर हम 19 में जीत के आए तो हम किसानों की आय दुगनी कर देंगे। आज आप बताइए ना, किस किसान का आय दुगना हो गया है? आज तो किसान मर रहा है साहब। आज यूरिया का दाम बढ़ा दिया, बीज के दाम बढ़ा दिए, लगातार जो है वो अब किसानों के जो है बिजली का उस पे मीटर लगाने का प्रयास कर रही है सरकार। तो लगातार किसान तो हाशिए पर जा रहा है, किसान तो गरीब होकर के आत्महत्या कर रहा है।
जो CONGRESS सरकार हाँ जो CONGRESS सरकार इतने हाँ।
हर घंटे हर घंटे एक किसान इस देश में आत्महत्या कर रहा है। ये इस देश के सरकार के ऊपर कलंक है, ये नरेंद्र MODI के माथे पर कलंक है कि आज हिंदुस्तान का किसान हर घंटे आत्महत्या कर रहा है। ये एनसीआरबी का डाटा है, ये इसी सरकार का डाटा है। का, किस
जो CONGRESS सरकार इतने सालों में नहीं कर पाई है वो भाजपा सरकार ने 10 साल में कर दिया है किसानों के लिए।
नहीं, आप खुद जा कर के गांवों में माइक लेकर के जाइए, आप शहरों में बैठकर बड़े-बड़े जो है एसी के दफ्तरों में बैठकर आप किसान पे जो है आप रिपोर्ट मत तैयार करिए।
जी।
आज आप जा कर के देखिए कि क्या सच में किसान का जो है वो आय दुगना हुई है। आप दिल पे हाथ रख के बताइए।
भाजपा सरकार खुद कहती है कि हमने किसानों के लिए सबसे ज्यादा काम करा है।
देखिए, पेपर में मौसम गुलाबी है, ये सारे आंकड़े किताबी हैं। आज भी इस देश का किसान बदहाल है और लगातार उसके ऊपर राजनीति की जा रही है। आज बिहार का जो किसान है एमएसपी पच्चीस रुपया है, लेकिन बिहार के जो किसान का जो गेहूं है वो अठारह रुपया सोलह रुपये में बिकता है। वो बड़े-बड़े ट्रकों में भर करके दिल्ली जो है बड़े-बड़े बिचौलिए आरती जो है औने पौने में दाम खरीद करके वो जो है वो अमीर बन रहे हैं और इस देश का किसान गरीब हो रहा है। क्यों नहीं इस देश का किसान दाम तय करेगा? क्यों उसका पाँच रुपये का टमाटर बिकेगा? क्या आपको टमाटर पाँच रुपये का मिलता है किलो का? आपको तो चालीस रुपये किलो टमाटर मिलता है। किसान पाँच रुपये किलो टमाटर बेचता है, किसान एक रुपया किलो मूली बेचता है, आपको चालीस रुपया मिलता है।
आप किसान दो रुपया किलो जो है वो आ, जो है आलू बेचता है, आपको पंद्रह रुपया बीस रुपया किलो आलू मिलता है। ये जो दामों के बीच में फ्लेक्सिबिलिटी है, ये जो इतना बड़ा खाई है, ये चिंता का विषय है। आज जो किसान मेहनत कर रहा है उसको बिचौलिए खा जाते हैं, उसमें सरकार में बैठे हुए ADANI और अंबानी जैसे लोग उसका फ़ायदा, ये फ्रेश फार्म के नाम पर अपने मॉल्स में किसान का जो है सब्जी लेकर के आते हैं उसको दोगुने और तिगुने दाम में।
किसान जो है सुनने को तैयार नहीं है ना, आप सुनिए तो बैठक के बाद भी नहीं सुन रहे हैं।
जब नहीं, ये ये गोदी मीडिया, ये गोदी मीडिया की भाषा है कि किसान को अगर msp दे दिया तो जो है वो आर्थिक संकट आ जाएगा और देश की इकोनॉमी चरमरा जाएगी।
हाँ। हम्म।
इसी सरकार ने एक 2011 की रिपोर्ट जिसमें नरेंद्र MODI जिसके अगुआ थे और आ, कमेटी के हेड थे, उसमें ये बताया गया था कि तेईस हज़ार करोड़ रुपया का अतिरिक्त बोझ आएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या है भाई तेईस हज़ार करोड़ रुपया?
हम्म।
अगर msp लागू होता है तो तेईस हज़ार करोड़ रुपया जो है अतिरिक्त बोझ आएगा।
हम्म। जो जाने माने पत्रकार हैं सुधीर चौधरी जी, उन्होंने बोला था कि अगर msp दे दिया जाता है तो महंगाई अपने आप जो है बढ़ जाएगी, तभी msp नहीं दे रहे हैं।
आप ये बताइए कि जब ADANI का चौदह लाख छप्पन हज़ार दो सौ छब्बीस करोड़ रुपया माफ़ कर देते हैं, वहाँ तो लाखों करोड़ रुपया ADANI का माफ़ करते हैं। ADANI को देखी है सिंघू बॉर्डर पे, ADANI को देखिए गाजीपुर बॉर्डर पर, ADANI को लात खाते, जूता खाते, लाठी खाते देखी हैं आप? नहीं देखी है ना आप ADANI को। ADANI को आपने देखा है JANTAR MANTAR पे? ADANI कैसे अपनी बात मनवा लेता है और चौदह लाख करोड़ रुपया माफ करा लेता है, और इस देश का किसान मरता है, लात खाता है, जूता खाता है, आत्महत्या करता है, उसका एक रुपया माफ नहीं होता है।
तो ऐसे सड़कों पर उतरने पर आप लोगों को मिल जाएगा न्याय।
उसको msp, उसको उसको मूलभूत, उसको मूलभूत उसका दाम भी नहीं मिलता है। जो उसके आय का जो सोर्स है, जो उसकी लागत है, वो भी उसको नहीं मिलता है। क्यों इस, ये देश सोने की चिड़िया तभी बनेगी जब इस देश में गांव में रहने वाला, अरे साहब गांव में रहने वाला जब किसान मजबूत होगा ना, जब वो फाइव स्टार होटल में जाएगा, जब वो बड़े-बड़े ब्रांडेड कपड़े पहनेगा, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूमेगा, तब इस देश में, तब इस देश में जो है वो सही मायने में इकोनॉमी इस देश की मजबूत होगी।
तो घूम तो रहे हैं बड़ी-बड़ी गाड़ियों में।
आज तो, आज तो ये दलाल पत्रकार कहते हैं कि किसान कैसे जो है वो बड़ी-बड़ी गाड़ी में और एसी में सो रहा है। अरे तुम्हारा बाप न सोएगा क्या एसी में? इस देश का किसान मेहनत करता है, अपना खून पसीना लगाता है, इस देश की मिट्टी को चीर कर अन्न उगाता है, तब वो एसी में सोता है, तब वो गाड़ी में घूमता है। आज ये गोदी मीडिया किसानों के ऊपर सवाल उठा रही है।
तो सवा हाँ।
तुम्हारे जैसा नक्काल, तुम्हारे जैसा जिस थाली में खाते हो उसी में छेद करते हो। इनका इस इस इसकी अगर अन्न बंद कर दिया जाए इस मीडिया का ना, तो चार दिन ये ज़िंदा नहीं रहेंगे। आज किसानों को गाली दे रहे हैं, मुट्ठी भर बता रहे हैं। ये शर्म और दुर्भाग्य की बात है कि जिनका खा रहे हैं उन्हीं के साथ ये गोदी मीडिया के पत्रकार गद्दारी कर रहे हैं।
तो सवाल तो उठेंगे ही ना, जब आप ट्रैक्टर लेके MODI जी की छाती पे चढ़ने को तैयार हो जाएँगे तो सवाल तो उठाए ही जाएँगे।
बिल्कुल ट्रैक्टर लेके छाती पे चढ़ेंगे और दिल्ली की बैरिकेटिंग और MODI के घमंड और इनके कंक्रीट के दीवार को तोड़ने का काम इस देश के किसान का ट्रैक्टर करेगा।
लगभग बारह दिन हो चुके हैं, लेकिन आप लोग बैरिकेटिंग नहीं तोड़ पाए हैं।
हमने इतिहास लिखा है, सुनिए मेरी बहन, हमने इतिहास लिखा है और बैरिकेटिंग तोड़ने की बात आएगी तो हमारे लिए दस मिनट का खेल है बैरिकेटिंग तोड़ना।
हाँ। हाँ।
लाल किले पे भी बैरिकेटिंग लगाई गई थी दस मिनट में तोड़ के, और लाल किले पे भी हमने अपनी बात को रखा था। तो ये बात हमसे मत कहें कि हमारे हमारी सहनशीलता को हमारी कमज़ोरी ना समझी जाए।
हाँ। हाँ।
हम चाहते हैं बात करना, इसलिए बात हो रही है। जिस दिन हमने आह्वान कर दिया ना, हमने जिस दिन आह्वान कर दिया उस दिन इस देश का कोई बैरिकेटिंग और कंक्रीट की दीवार हमें दिल्ली आने से रोक नहीं सकता।
आप सीधे तौर पर धमकी दे रहे हैं, धमकी दे रहे हैं आप।
नहीं, हम धमकी नहीं दे रहे हैं।
हाँ।
लगातार हमारे किसान शहीद हो रहे हैं।
हाँ।
हम हमारे अंदर क्रोध और बढ़ता चला जा रहा है।
हाँ।
हम एक तरफ लाशें देख रहे हैं, लाशों को कंधा दे करके आ रहे हैं, इसलिए ये रोष है। क्यों नहीं नरेंद्र MODI सुन रहा हमारी बात? आप बताओ ना, किसके प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र MODI? इस देश के सवा सौ करोड़ लोगों के प्रधानमंत्री हैं, हमारे भी प्रधानमंत्री हैं। साढ़े सात सौ किसान शहीद हो गया, नरेंद्र MODI को दया नहीं आई। नरेंद्र MODI के मेरी बहन सुनिए सुनिए, आपने छेड़ दी है बात तो मैं बता दूं आपको, इस देश को बता दूं कि नरेंद्र MODI के हाथ खून में सने हुए हैं।
आश्वासन दिया तो था।
किसानों की हत्यारी ये है सरकार, MODI सरकार किसानों की हत्यारी सरकार है और ये कलंक अब मिट नहीं सकता है। साढ़े सात सौ जो किसान शहीद हुए हैं वो इस देश की सरकार के ऊपर एक बहुत बड़ा कलंक है। मेरी बहन, आप देखेंगी कि इस देश का किसान अपनी मांगों को लेकर अडिग है और अगर हमें msp नहीं मिलेगा तो आप देखेंगे कि आने वाले समय में हमारा आंदोलन और तेज होगा। कोई बैरिकेटिंग कुछ नहीं रोक सकता है। हम रुके हुए हैं क्योंकि हम हिंसा नहीं चाहते हैं, हम उन्माद नहीं चाहते हैं, हम वायलेंस नहीं चाहते हैं, इसीलिए हम बातचीत कर रहे हैं। लेकिन बार-बार बातचीत के बाद भी जिस तरीके से सरकार विश्वासघात कर रही है, हरियाणा के पुलिस पंजाब में घुस करके जो है वो ट्रैक्टरों को तोड़ती है और गोली चलाती है किसानों के ऊपर। आप बताओ ना, आज तो पूरे देश को पूरे देश को लड़ाने की साजिश है। पहले 2019 में जवानों के खून पर राजनीति हुई, आज 2024 में किसानों के खून पर ये सरकार राजनीति कर रही है। इससे बड़े शर्म और दुर्भाग्य की बात नहीं हो सकती है। मैं इस देश की जनता से कहना चाहूँगा कि पहचानिए जवानों और किसानों की खून पर राजनीति करने वाले लोगों को, क्योंकि जो जवानों और किसानों की खून पर राजनीति कर सकता है वो किसी का सगा नहीं हो सकता है। आज हम मारे जा रहे हैं, आज किसान नौजवान मारे जा रहे हैं, कल आपका नंबर होगा। क्योंकि विश्व युद्ध की एक कविता है कि वो हमारे शहर में आए, हमने कान बंद कर लिया, वो हमारे मोहल्ले में आए, हमने दरवाज़ा बंद कर लिया, लेकिन जब वो मेरे घर में आए तो मुझे बचाने वाला कोई नहीं था। नंबर सबका आएगा अगर हम खड़े होकर के इस तानाशाह के खिलाफ बोलेंगे नहीं तो। 26 तारीख का ट्रैक्टर परेड आने वाले इतिहास में दर्ज होगा और हम अपनी मांगों को लेकर अडिग हैं मेरी बहन। आ- आप देखेंगी कि आने वाले समय में, और 14 तारीख को हम दिल्ली कूच करेंगे। 14 तारीख को हम ट्रैक्टर नहीं लेकर के आ रहे हैं, दिल्ली की ramleela मैदान में हमारा आंदोलन होगा, वहाँ पे हम अपनी बात को सरकार के सामने रखेंगे। अगर 14 तारीख को हमें रोका गया तो किसान संयुक्त मोर्चा आने वाले समय में एक तीव्र और उग्र आंदोलन इस तानाशाह सरकार के खिलाफ करेगा। धन्यवाद, जय हिंद।
तो जाहिर तौर पर देखा जा सकता है उन्होंने सीधा बोल दिया है कि अगर जो है msp नहीं दी गई और उनकी मांगों को जो नहीं माना गया तो आगे ये आंदोलन और बड़ा होगा। और अभी हम शांतिपूर्वक बात करने को तैयार हैं, लेकिन बाद में हम और भी बड़े आंदोलन में और भी भारी संख्या में लोग लेके आएंगे और अपना जो हक है वो लेके ही जाएंगे। ये जो पूरी बातचीत है इसमें, इसमें आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।